डिफेंस की तैयारी करने वाले सभी कैंडिडेट्स का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। पहला जो हमारा लेक्चर था इसका, जिसमें मापन और मात्रक का हमने अध्ययन किया था, वो लेक्चर कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद में ये जो है इसका सेकंड पार्ट आता है हमारा, इसमें पोर्शन रहेगा यांत्रिकी का। ये हम सामान्य विज्ञान यानी कि General Science की सीरीज़ हमने यहाँ पे स्टार्ट की हुई है। फर्स्ट लेक्चर कंप्लीट हो चुका है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और स्टेप बाय स्टेप हम सभी जो टॉपिक्स हैं उनसे जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, चाहे आर्मी हो, नेवी हो या एयरफोर्स हो, उन सभी क्वेश्चंस की हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो अब हमारा जो आज का टॉपिक रहेगा वो है यांत्रिकी। इस टॉपिक के अंदर हम द्रव्यमान, बल, त्वरण, कार्य, ऊर्जा, संवेग और गति, इन सभी टॉपिक से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चंस की हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। साधारण यंत्र किसी व्यक्ति की सहायता करता है, मतलब कोई भी यंत्र हो या कोई उपकरण हो, वो किस लिए यूज़ करते हैं हम, क्यों हम उपकरणों का उपयोग करते हैं। देखिए, कोई भी यंत्र हो या उपकरण हो, एक तो हमें क्या होता है, बल कम यूज़ करना पड़ता है, कम force लगाना पड़ता है, मतलब आसानी से हम कोई चीज़ है उसको उठा सकते हैं, कोई काम कर सकते हैं अगर हम कोई यंत्र का या उपकरण का उपयोग करते हैं, और टाइम भी बहुत कम लगता है, इसके लिए हम कोई साधारण यंत्र का उपयोग करते हैं। तो उत्तर होगा इसका, कम बल का प्रयोग करके भी उतनी ही मात्रा में काम कर लेना। मानो आपको कोई भारी चीज़ उठानी है तो आप खुद उसको नहीं उठा पाओगे या ज़्यादा लोग लगेंगे या टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा। और ऐसा हम कोई यंत्र लेते हैं, मान लो हमने कोई छोटी क्रेन ले ली या कोई इस तरह का यंत्र यूज़ में लिया जिससे हम उसी भारी सामान को बहुत कम टाइम में उतना ही काम हम कर पा रहे हैं, ठीक है, तो वो होता है साधारण यंत्र का उपयोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति एक संवेदनशील यानी कि सेंसिटिव तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कोई व्यक्ति है, वो एक तराजू पर खड़ा है और वो तराजू सेंसिटिव तराजू है, ठीक है, संवेदनशील है, मतलब थोड़ा भी ऊपर नीचे कोई चीज़ होती है तो उसका उस तराजू पर क्या पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। तो अगर वो आदमी गहरी सांस अंदर ले लेता है तो तराजू की रीडिंग पर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो आपको बताना है। तो तराजू की रीडिंग जो होगी वो क्या होगी, घटेगी, घट जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। वॉशिंग मशीन कौन से सिद्धांत पर कार्य करती है? तो ये अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करती है, ठीक है, अपकेंद्रण के सिद्धांत पर। और जो आप छाछ बिलोते हो या दही बिलोते हो, गांव में तो काफ़ी स्टूडेंट्स को पता भी होगा, तो वो भी जो मशीन होती है वो अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करती है। इस ये जो अभिकेंद्रीय बल होता है यहाँ पे उसका उल्टा होता है अपकेंद्रीय बल, तो उस सिद्धांत पे ये कार्य करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रक्षालन मशीन की कार्य प्रणाली का सिद्धांत कौन सा है? प्रक्षालन मशीन, इसका भी अपकेंद्रीकरण का सिद्धांत है, अपकेंद्रीय बल यहाँ पे लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विस्थापन, वेग, बल तथा आयतन में से सदिश राशि नहीं है। सदिश वेक्टर राशि कौन सी नहीं है? पहले तो आपको पता होना चाहिए सदिश राशि और अदिश राशि होती क्या है। तो सदिश राशि क्या होती है? जिसमें परिमाण, परिमाण के साथ साथ दिशा भी जुड़ी हो, दिशा को भी मेजर किया जाए परिमाण के साथ साथ, वो तो होती है सदिश राशि। और ऐसी राशि जिसमें केवल परिमाण ही मेजर किया जाए, मापा जाए, दिशा की आवश्यकता नहीं होती, वो होती है अदिश राशि, जिसको हम कहते हैं स्केलर, ठीक है, इंग्लिश में। तो यहाँ पे आपको पूछा है कि सदिश राशि कौन सी नहीं है, यानी कि अदिश राशि है। तो यहाँ पे देखिए विस्थापन, विस्थापन सदिश राशि होती है, वेग भी सदिश राशि है, बल भी सदिश राशि है, लेकिन आयतन जो है वो सदिश राशि नहीं है, ये अदिश राशि है। तो यहाँ पे आयतन सही उत्तर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। समय, चाल, विस्थापन तथा दूरी में से सदिश राशि है। अब आपको सदिश राशि बतानी है, ठीक है, सदिश जिसमें परिमाण भी हो और दिशा भी हो। तो समय देखते हैं, समय तो अदिश राशि है तो ये नहीं होगा। चाल, चाल भी अदिश राशि है तो ये नहीं होगा। विस्थापन, विस्थापन हाँ, विस्थापन सदिश राशि है, विस्थापन में समय परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। और दूरी, दूरी सदिश राशि नहीं है, ये एक अदिश राशि है। तो यहाँ पे विस्थापन आपका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संवेग, दाब, ऊर्जा तथा कार्य में से सदिश राशि कौन सी है? तो यहाँ पे देखो संवेग जो है, संवेग सदिश राशि होती है, इसमें परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, उनको दोनों को मापा जाता है। दाब सदिश राशि नहीं है, ऊर्जा भी सदिश राशि नहीं है और कार्य भी सदिश राशि नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे संवेग आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पदार्थ के संवेग यानी कि मोमेंटम और वेग के अनुपात में जो भौतिक राशि प्राप्त की जाती है वो है। तो देखिए संवेग, संवेग को जनरली हम P से लिखते हैं। संवेग का सूत्र होता है P is equal to M V। M होता है यहाँ पे द्रव्यमान और V होता है वेग। आपको क्या करना है, संवेग और वेग में अनुपात करना है। तो संवेग क्या हो गया, एम वी, और बटे में क्या लेना है आपको, वेग, इन दोनों का अनुपात याद करना है। V से v कैंसिल हो जाएगा, ओनली क्या बचेगा आपके पास, m बचेगा। M क्या होता है, द्रव्यमान होता है, तो दोनों का अनुपात क्या बचेगा, द्रव्यमान। तो द्रव्यमान आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिए हैं, जितने भी बुक्स हैं आर्मी की, चाहे वो तरुणा पब्लिकेशंस हो, चाहे एसके हो या अरिहंत हो, कोई भी बुक हो, उन सभी बुक्स में से मिला के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनकी यहाँ पे ये जो पीडीएफ है आपके सामने यहाँ स्क्रीन पे है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये सभी आपको साथ साथ सोल्व करते जाना है, या आप नोट भी कर सकते हैं। और चाहें तो इसकी पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को अपने जो टेलीग्राम चैनल है उस पर जोड़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बल गुणनफल है, यानी कि बल का सूत्र पूछ रहा है इनडायरेक्टली हमें, तो बल क्या होता है, F is equal to, आपको पता है F is equal to होता है एम ए। मैंने ट्रिक भी बताई थी, फादर इज इक्वल टू माँ, फादर इज इक्वल टू माँ, F is equal to M A. यहाँ पे M होता है द्रव्यमान, M क्या होता है द्रव्यमान, और A होता है tawarn. तो द्रव्यमान और tawarn का गुणनफल क्या कहलाता है, बल, यानी कि force कहलाता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बल का सूत्र, F is equal to M A. Next question, यदि किसी घन के आयतन और पृष्ठ क्षेत्रफल को निरूपित करने वाली संख्याएं समान हो, देखिए घन का आयतन है और पृष्ठ क्षेत्रफल है, इनको निरूपित करने वाली संख्याएं समान हो तो उस घन के किनारे की लंबाई माप की इकाई में होगी, कितनी होगी, तो छः होगी। आपको पता है कि घन के जो किनारे की लंबाई होती है, ये जो इकाई होती है ये कितनी होती है, छः। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा संरक्षण का आशय है कि, ऊर्जा संरक्षण क्या होता है, कई बार ये नियम डायरेक्टली पूछा जाता है। देखो ऊर्जा संरक्षण क्या होता है, किसी भी चीज़ का संरक्षण करना, मतलब ऊर्जा एक ऐसी चीज़ है जिसको ना तो उत्पन्न किया जा सकता है, ना तो बनाया जा सकता है और ना ही इसको ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, ना तो उत्पन्न कर सकते हैं ना ख़त्म कर सकते हैं, इसको केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। ये ऊर्जा संरक्षण का नियम होता है। तो इसको इस प्रकार से हम बोलेंगे, अच्छी सी डेफिनेशन बनाई है। ऊर्जा का न तो सृजन हो सकता है, मतलब ना तो बना सकते हैं और न ही विनाश होता है, ना ही इसको ख़त्म कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हवाओं की ऊर्जा होती है। देखिए हवाएं जो हैं वो गतिमान होती हैं, तो हवाओं में गतिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु शक्ति यानी कि विंड पावर में ऊर्जा का जो रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है वह है। पवन ऊर्जा के जो यंत्र लगे होते हैं वो आपने देखा होगा पवन ऊर्जा के, तो वही ये बात कर रहा है वायु शक्ति यानी कि विंड पावर। इसमें देखो जब हवाएं चलती है, जब पवनें चलती है तो वो जो पंखे होते हैं उनमें गतिज ऊर्जा होती है, वो गतिज ऊर्जा जो होती है वो विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित होती है। तो यहाँ से गतिज ऊर्जा को हम विद्युत ऊर्जा के रूप में लेते हैं, तो गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, गतिज ऊर्जा का रूपांतरण होता है विद्युत ऊर्जा में। तो ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पे सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या होता है? देखिए आपने newton ke niyam पढ़े ही होंगे, इसमें न्यूटन का पहला नियम जो होता है उसके अंदर जड़त्व को बहुत अच्छी प्रकार से समझाया गया है। ये वीडियोस हमारे जो थ्योरी वाले लेक्चर्स हैं उसमें आपको मिल जाएंगे। अब मैं यहाँ पे आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बता देती हूँ। देखो जड़त्व, पहले यहाँ पे शब्द आया है जड़त्व। जड़त्व क्या चीज़ होती है? जड़त्व एक ऐसा चीज़ है, एक ऐसा बल है जो कि जो गति हो रही है, किसी वस्तु में गति हो रही है या कोई परि जो स्थिति है किसी वस्तु की स्थिति में चेंज हो रहा है उसका विरोध करता है। उसका विरोध करने वाला जो कारक होता है वो क्या होता है? जड़त्व। यानी स्थिति या गति का जो विरोध करने वाला कारक है वो होता है जड़त्व। अब देखिए अगर आप ट्रेन में बैठे हैं तो आप ट्रेन क्या है? स्थिर है, आपकी जो पोजीशन है वो क्या है? स्थिर है। और सडनली यानी अचानक ही ट्रेन क्या करती है? चलना शुरू कर देती है, चलना शुरू कर देती है। तो आपके पैर तो नीचे ट्रेन के टच हो रहे हैं, आपका जो नीचे का हिस्सा है वो ट्रेन के टच हो रहा है, तो वो गति की अवस्था में आ जाता है, जबकि आपका सिर क्या होता है? वो स्थिर अवस्था में रहना चाहता है, तो वो पीछे की ओर झुक जाता है। तो यहाँ पे ये स्थिरता का जड़त्व का प्रभाव जो है वो उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे क्या है? स्थिरता का जड़त्व है। I hope आप समझ रहे होंगे आराम से। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक बार लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। एक एक करके स्टेप बाय स्टेप हम सभी कॉन्सेप्ट जो हैं वो पढ़ते जाएंगे और जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो होते हैं वो यहाँ इस लेक्चर में कंप्लीट करते जाएंगे। अब हम यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर्स जो हैं वो सोल्व करेंगे जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है यहाँ पे। तो यहाँ कथन ए देखते हैं हम, जिसका कारण आगे दिया हुआ है। देखो, एक पूर्णतः घर्षणहीन पृष्ठ है, यानी कम्प्लीटली फ्रिक्शनलेस सरफेस है, वहाँ पर एक व्यक्ति खड़ा है और सीटी बजाने से अपने आप को गति में ला सकता है। तो गति में ला सकता है, ये बात तो सही है।
इसका कारण दिया हुआ है, यदि किसी तंत्र पर कोई बाह्य बल क्रियाशील नहीं है, मतलब कोई बाहर से बल नहीं लगाया जा रहा है किसी तंत्र पर, तो इसका संवेग परिवर्तित नहीं हो सकता है। देखो, संवेग में परिवर्तन तभी होता है जब वेग में या मास में परिवर्तन हो। क्यों? क्योंकि संवेग का सूत्र होता है, चाहे संवेग को एच मानो या पी मानो, तो H is equal to M V, या तो मास में परिवर्तन हो या वेग में परिवर्तन हो। लेकिन बाहर से कोई बल नहीं लगाया गया, मतलब वो वेग में परिवर्तन नहीं हुआ है, बिना कोई बल लगाए वेग में परिवर्तन नहीं होता। तो जब वेग में परिवर्तन नहीं हुआ है तो संवेग में भी कोई परिवर्तन नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ संवेग में परिवर्तन नहीं हो सकता जब तक बाहर से कोई बल नहीं लगाएं। तो बात तो ये भी सही है, तो बात दोनों ही सही है, लेकिन जो कथन ए था उसका कारण ये आर जो है वो स्पष्ट नहीं कर पा रहा है, ये अलग ही बात बता रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो ऑप्शन है ये सही होगा कि ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर जो है वो ए का स्पष्टीकरण नहीं है, इस बात को वो स्पष्ट नहीं कर पा रहा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं हम। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्यों? क्योंकि आपको पता है सड़क पर घर्षण बल जो होता है काफ़ी अच्छा होता है, तो घर्षण बल के कारण जो पकड़ बनती है, यानी चलने की जो पकड़ बनती है वो आराम से चल पाते हैं। जबकि बर्फ़ है, बर्फ़ पर घर्षण बल जो है बहुत ही कम होता है, तो बर्फ़ पर चलना मुश्किल होता है और हम फिसल जाते हैं। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे घर्षण बल का होगा। तो बर्फ़ में सड़क की अपेक्षा घर्षण क्या होता है, कम होता है, इसके कारण बर्फ़ पर चलना कठिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भरी हुई गाड़ी यानी कि कार्ट को चलाने में और उसे चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत से अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है, क्यों? क्या बोल रहा है ये कि कोई गाड़ी है वो बंद खड़ी है मान लो, तो उसको चलाने में पहले वो स्थिर अवस्था में है, स्थिर अवस्था से उसे गतिमान अवस्था में लाने में अधिक बल लगता है, ठीक है, अधिक ताकत लगती है। और या फिर जो गाड़ी है पहले से ही चल रही है, फिर उसको थोड़ा और चलाने में आगे कम ताकत लगती है या कम बल लगता है, क्यों, ये आपको बताना है। ठीक है, देखो जो गाड़ी स्थिर खड़ी है उसमें क्या होता है, घर्षण बल अधिक होता है, तो उसको चलायमान करने के लिए या गतिमान करने के लिए हमें ज़्यादा बल लगाना पड़ता है। लेकिन जो गाड़ी पहले से चल रही है उसमें घर्षण क्या होता है, कम होता है, तो उसको गतिमान रखने के लिए हमें कम ताकत या कम बल लगाना पड़ता है। तो यही इसका उत्तर हो जाएगा। एक बार, बार गाड़ी चल पड़ने के बाद घर्षण बल क्या होता है, कम हो जाता है, तो ताकत जो है वो कम लगानी पड़ती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मनुष्य स्थिर नाव से पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से कूदा। स्थिर नाव है, वहाँ से कोई व्यक्ति कूद रहा है पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से, ठीक है, और नाव जो है वो पॉइंट पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से खिसकी, पीछे की साइड खिसकी, तो नाव का द्रव्यमान मनुष्य के द्रव्यमान का कितना गुना होगा, ये आपको यहाँ पे बताना है, इसको सोल्व करना है। तो यहाँ पे क्या है हमारे पास, पाँच, पाँच में हम भाग देते हैं जीरो पॉइंट पाँच का, यहाँ से पॉइंट उठाते हैं, ऊपर एक जीरो लग जाएगी और इसको काटते हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दस, तो दस गुना होगा वो, ठीक है, आपका आंसर यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक ट्रक, एक कार और एक मोटरसाइकिल की गतिज ऊर्जाएं क्या हैं, समान हैं। यदि समान अवरोधक बल लगाए जाएं और वे क्रमशः x, y और z दूरी पर रुकें तो आपको संबंध ज्ञात करना है इनके मध्य, ठीक है। तो देखिए, अगर गतिज ऊर्जा समान है और अवरोधक बल भी क्या है, समान है, तो वो तीनों जो वाहन होंगे तीनों समान दूरी पर रुकेंगे। तो x, y और z तीनों का मान क्या होगा, समान होगा, तीनों बराबर होंगे। देखते हैं, तो ये देखिए x, y और जो z है तीनों का मान क्या है, समान है, तीनों बराबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए कुछ कथन दिए हुए हैं आपको, ये कथन दिया हुआ है और बाद में इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से सही कथन को आपको चुनना है, ठीक है। एक तीक्ष्ण वृत्ताकार पथ पर तीव्र गति से जाता हुआ चार पहियों वाला वाहन क्या होगा, उस पर असर बताना है। तो देखिए चार ऑप्शंस हैं यहाँ पे आपके पास कि बाहरी पहियों पर उल्टेगा या फिर अंदर के पहियों पर उल्टेगा, मतलब ये वृत्ताकार मार्ग है, यहाँ से कोई मान लो ये वाहन है, यहाँ पे ये इसके पहिए हैं, ठीक है, तो या तो होगा कि वो बाहर के पहियों पे, इन पहियों पे उल्टे, ये जो पहिए हैं ना बाहर वाले, इन पे उल्टे, या फिर ऐसे होगा कि अंदर के पहियों पर, अंदर की साइड ऐसे अंदर के पहियों पर उलट सकता है, या फिर बाहर की तरफ फिसल जाएगा, मतलब ऐसे आ रहा है वो और बाहर की तरफ फिसल जाएगा, या फिर होगा कि अंदर की तरफ फिसलेगा, मतलब इस साइड फिसल रहा है। इनमें से क्या क्या सिचुएशन हो सकती है वो आपको बताना है। तो देखो जब भी वृत्ताकार पथ पर कोई तीक्ष्ण वृत्ताकार पथ हो और बहुत तेज़ गति से कोई वाहन आता है तो वो अपने अंदर वाले जो पहिए हैं उन पर उलट सकता है, उन पर क्या होता है, उलट सकता है, और वो फिसलेगा किस तरफ, बाहर की तरफ फिसलेगा। फिसलेगा किस तरफ, यहाँ पे उल्टेगा और वो ऐसे जाएगा तो वो बाहर की तरफ फिसलेगा, ठीक है। तो सही कथन यहाँ पे देखते हैं, दो और तीन, यानी कि अंदर के पहियों पर उल्टेगा और बाहर की तरफ फिसल जाएगा। दो और तीन आपके क्या हो गए, सही हो गए, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Tawarn ज्ञात करने का सूत्र। Tawarn क्या होता है? देखो, कोई भी वाहन है या कोई भी गाड़ी है तो उसके वेग में परिवर्तन समय के सापेक्ष, उसको क्या कहते हैं? Tawarn कहते हैं। वेग में परिवर्तन वो भी समय के सापेक्ष, उसको क्या कहते हैं? Tawarn कहते हैं। यानी कि समय के सापेक्ष वेग में परिवर्तन की जो दर होती है वो क्या कहलाती है? Tawarn कहलाती है। ठीक है, तो यहाँ पे वेग मान लेते हैं, प्रारंभिक वेग u है और बाद में वेग v है, तो v minus u upon t, v minus u upon t, ये क्या कहलाता है? Tawarn का सूत्र कहलाता है, जिसको हम जनरली a से डिनोट करते हैं, v minus u upon t। तो ये वेग Tawarn का क्या हो गया आपके पास? सूत्र हो गया। और जो ऋणात्मक Tawarn होता है उसको हम मंदन कहते हैं, कई बार ये भी पूछ लेते हैं, अगर इसका मान जो है वो माइनस में आए तो वो क्या कहलाएगा? मंदन कहलाएगा, ये ऋणात्मक Tawarn होता है। तो ये यांत्रिकी से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो हैं हमने कवर कर लिए हैं। अब नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा गुरुत्वीय ऊर्जा, गुरुत्वाकर्षण बल से रिलेटेड, जो लिफ्ट वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, कई बार आपने देखे भी होंगे एग्जाम्स में, तो इस टाइप के क्वेश्चन जो रहेंगे वो अगले लेक्चर में रहेंगे। अगर लेक्चर ये पसंद आता है आपको तो वीडियो को लाइक करें, अपने साथियों के साथ शेयर करें और हाँ, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ना भूलें। Thank you so much.